हेलो फ्रेंड्स, मैं GDS Dental से Dr. Rohit Sharma और हम बात कर रहे थे Access Preparation की। लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखा कि goals of Access Preparation क्या है, वो कौन सी चीजें हैं जो हमें मीटअप करनी चाहिए Access Preparation के डिजाइन के लिए। अगर हम वो गोल्स मीटअप नहीं करेंगे तो हमारे आगे के सारे स्टेप फेल ही होंगे। Access Preparation के डिजाइन को देखने से पहले मैं चाहता हूं कि हम एक बार laws of canal location भी देख लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं laws of canal location से। फर्स्ट है रूट कैनाल सेंट्रलिटी, सेकंड है रूट कैनाल कंसेंट्रिसिटी, थर्ड है डेंटिन कलर चेंज, फोर्थ है सिमेट्री एंड फिफ्थ है orifice location. Law of centrality हमें यह बताता है कि पल्प चैम्बर का फ्लोर हमेशा टूथ के सेंटर में होगा और सी जे के लेवल पर ही होगा। इसका मतलब है जब आपके Access Preparation को स्टार्ट करें तो ज़्यादातर आपको टूथ के सेंटर में ही गड्ढा करना है और वो गड्ढे की जो डेप्थ है वो सी ई जे के लेवल से बिलो नहीं होनी चाहिए। सेकंड है law of root canal concentricity. ये लॉ हमें बताता है कि टूथ की आउटर आउटलाइन पल्प चैम्बर की आउटलाइन से मैच करती होती है और ज़्यादातर रिमेनिंग डेंटिन इक्विडिस्टेंट होता है। यह लॉ लगभग हर दांत के ऊपर लागू होता है, लेकिन मैक्सिलरी Molar एक एक्सेप्शन है। इस लॉ में कुछ वेरिएशन भी पाई जा सकती हैं जो कि एज चेंजेस के कारण हो सकती हैं या क्रोनिक केरीज के कारण हो सकती हैं। तो इस वजह से आपको बाकी चीज़ को भी ध्यान रखना है और Access Preparation उसी के हिसाब से बनानी है। थर्ड लॉ है लॉ ऑफ कलर चेंज। ये लॉ हमें बताता है कि पल्प फ्लोर डार्कर कलर का होता है। डेंटिन और पल्प फ्लोर के बीच में आपको कलर डिफरेंस इजीली दिखने लग जाएगा और आप एक डिस्टिंक्ट जंक्शन आसानी से देख सकते हैं जहां डेंटिन वॉल और पल्प चैम्बर मीट कर रहे हों और इसी जंक्शन पे आपको हमेशा कैनाल मिलेगी। काफी बार आप पल्प फ्लोर पर डार्कर लाइंस भी देखोगे जो डेवलपमेंटल रूट फ्यूजन लाइंस होती हैं और इन लाइंस के एंड पर आपको कैनाल ऑरिफिस मिल जाएंगे। और अगर आपको पल्प चैम्बर में कोई पल्प स्टोन या कैल्सिफिकेशन मिलती है तो वो लाइट कलर के होंगे। नेक्स्ट लॉ है लॉ ऑफ सिमेट्री। यह लॉ हमें ये डिसाइड करने में मदद करता है कि टूथ में कितनी कैनाल है या डिस्टल में दो कैनाल तो नहीं, कहीं कोई extra canal तो नहीं। लॉ ऑफ सिमेट्री ये बताता है कि अगर हम टूथ के बीचों बीच में से मीजियो डिस्टली एक लाइन पास करते हैं तो कैनाल इक्विडिस्टेंट होंगी इस लाइन से।
और अगर इस लाइन के ऊपर आ रही है तो टूथ में एक ही कैनाल होगी और अगर इस लाइन के साइड में है तो दो कैनाल होंगी। और ये रूल प्रीमोलर लोअर एंटीरियर में भी लागू होता है। अगर इस लाइन पर कैनाल है तो सिंगल कैनाल है, नहीं तो दो कैनाल हैं। मैक्सिलरी मोलर्स इस लॉ के अंदर भी एक्सेप्शंस हैं। नेक्स्ट है लॉ ऑफ ऑरिफिस लोकेशन। यह लॉ हमें बताता है कि कैनाल हमेशा पल्प फ्लोर और वॉल के जंक्शन पर ही मिलेगी और कैनाल इस जंक्शन के एंगल पर होगी। सो, अगर आप कैनाल लोकेट करने के चक्कर में कैविटी को इस जंक्शन से वाइड कर देते हैं या कैविटी को डीप कर देते हैं तो आपका काम मुश्किल हो गया है। अब आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी कैनाल लोकेट करने में, उसको प्रिपेयर करने में और ऑब्चुरेट करने में। इसलिए आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप कैविटी को ओवर प्रिपेयर ना करें। दोस्तों, इन लॉज का आपको ध्यान रखना है जब आप कैनाल लोकेट कर रहे हो। ये लॉज ही आपकी मदद करेंगे, गाइड करेंगे आपको कि एक टूथ में कितनी कैनाल होनी चाहिए और उनको कहाँ पे ढूंढना है। और अगर आप पेशेंट के ऊपर ट्रेनिंग करना चाहते हैं RCT के अंदर, अगर आपको भी मुश्किल होती है मैक्सिलरी Molar की RCT में करने में, तो GDS Dental academy आपका स्वागत करती है। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.